दोस्तों, भारत का Asian Games में 28 सितंबर का दिन कैसा रहा, क्या रिजल्ट रहा, इस वीडियो में सारी जानकारी आपको दूंगा और ये भी बताऊंगा टोटल मेडल कितने हो चुके हैं भारत के। तो चलिए चलते हैं मेरे स्क्रीन पर, अच्छे से आपको पूरी डिटेल देता हूं। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं 28 तारीख का पूरा रिजल्ट। ये रिजल्ट है, स्केड्यूल नहीं है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हमारे गोल्फ में, जो सुबह 4 बजे शुरू हो गया था। आदिति, प्रशांता एंड सारथ जी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे थे और फिलहाल अभी राउंड 1 हुआ है और जिसमें Aditi ji T two, T two में चल रही हैं और सारथ जी टी सेवनटीन और प्रशांता जी टी ट्वेंटी वन में चल रही हैं। फिलहाल अब बढ़ते हैं अगले रिजल्ट की तरफ, जो कि वुमेंस का है। वुमेंस में फ़िलहाल अभी जब ओवरऑल रिजल्ट आएगा तभी पता लग पाएगा, चार, तीन चार दिन इसमें अभी लगेंगे। फिर उसके बाद साढ़े छः बजे शुरू हुआ SHOOTING, जिसमें SHOOTING में 10 मीटर पिस्टल मेंस क्वालिफिकेशन में हमारे भारत ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। सरबजोत सिंह और अर्जुन सिंह जी क्वालिफाई हो गए थे इस इवेंट में फाइनल के लिए। और जो मेंस इवेंट हुआ और जो फिर मेंस टीम हुआ, उस मेंस टीम्स में हमारी टीम ने गोल्ड मेडल भी जीता 10 मीटर पिस्टल टीम इवेंट में। देख लीजिए स्कोर 1734 के स्कोर से जीता है। फिर इसके बाद अगला इवेंट हुआ जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर skeet mixed team event India के लिए। तो इस इवेंट में भारत की टीम फिलहाल 7वें नंबर पर रही, अनंतजीत एंड गनीमत जी। इस मैच में भारत का रिजल्ट कुछ अच्छा नहीं रहा। तो चलिए अगले में, जो कि 8 बजे गोल्फ का मैच हुआ था, जिसमें हमारे मेंस खेल रही थी और मेंस का रिजल्ट क्या रहा ये आप देख सकते हैं। फिलहाल इंडिविजुअल लेवल पर टी नाइन पर लाहिरी जी हैं और उनके नीचे टी नाइनटीन पर Chaurasia ji and Sharma ji T twenty two पर इस समय मौजूद हैं। चलिए इसके बाद अब बात करते हैं गोल्फ टीम इवेंट की। तो टीम इवेंट में फ़िलहाल अभी इंडिया ज़्यादा ऊपर नहीं है, मतलब कि टीम इवेंट में अगर बात की जाए तो भारत इस समय थोड़ा सा मतलब ऊपर की तरफ ही है, ज़्यादा अच्छी पोजीशन में नहीं है। लेकिन हाँ, जैसे जैसे आगे मैच बढ़ेंगे भारत की रैंक ऊपर आती जाएगी। फिर इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं अगले इवेंट की, SHOOTING में, जिसमें यहाँ पर अर्जुन जी और सरबजोत जी फाइनल खेले, लेकिन अ, सरबजोत जी फोर्थ पोजीशन पर और अर्जुन जी पहले ही एलिमिनेट हो गए थे। तो हमें सिर्फ एक ही मेडल मिला है अभी तक, 10 मीटर एयर पिस्टल, वो भी टीम में। फिर इसके बाद यहाँ पर स्क्वैश की बात करते हैं तो इंडिया मलेशिया का मैच हुआ। हमारी टीम इंडिया ने कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, मलेशिया काफ़ी अच्छा खेली, मलेशिया 3-0 से डायरेक्टली जीत गई। उसके बाद अगला इवेंट था यहाँ पर इक्विस्ट्रेन का, और इक्विस्ट्रेन में हमारे ड्रेसेज मैच जो चल रहे थे उसमें भारत ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। तो यहाँ पर भारत के अगरवल्ला जी ब्रॉन्ज मेडल जीत गए हैं भारत के लिए ड्रेसेज इंडिविजुअल में। चलिए इसके बाद अगला इवेंट की बात करते हैं, जो कि जिम्नास्टिक में हमारी प्रणति नायक जी हार गई हैं, 8th position पर रही थी प्रगति प्रणति नायक जी अपने मेडल मैच में। इसके बाद स्क्वैश का मैच हुआ जिसमें भारत की टीम ने नेपाल को बड़ी गंदी तरह से हरा दिया 3-0 से। इसके बाद अगला इवेंट शाम 7 बजे खेला गया जो फुटबॉल का था, सऊदी अरेबिया और इंडिया, जिसमें इंडिया की टीम ऑब्वियस था कि वो हारेगी और 2-0 से हार गई, राउंड ऑफ 16 से हम बाहर हो गए।
इसके बाद मॉर्निंग में एक बैडमिंटन भी शुरू हुए थे जो कि बहुत ईजी मैच था। हमारी पीवी सिंधु, अश्मिता चालिहा और हमारी अनुपमा उपाध्याय जी ने मंगोलिया के खिलाफ मैच खेलकर शानदार जीत दर्ज कर ली। अगला इवेंट साढ़े छः बजे जो ब्रिज का इवेंट हुआ था, तो ब्रिज के इवेंट्स में फिलहाल अभी ग्रुप स्टेजेस मैच चल रहे हैं। भारत काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहा है अभी ग्रुप स्टेजेस मैचेस में। दोस्तों इसके बाद आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर एक और इवेंट हुआ था जो सवा सात बजे वुशु का जो फाइनल मैच था, हमारी नावरेम जी सिल्वर मेडल जीती हैं। फाइनल मैच में वो अच्छा नहीं कर पाई, चाइना जीत गई और हमारी रोशीबीना सिल्वर मेडल भारत के लिए जीतने में कामयाब रही। इसके बाद बात करते हैं अगले इवेंट टेबल टेनिस में। टेबल टेनिस में हमारे साथियां जी सिंगापुर के मिक्स डबल इवेंट में हार गए थ्री टू से। मैच काफ़ी इंटेंस हुआ था। उसके बाद साढ़े सात बजे खेला गया था एक और इवेंट टेबल टेनिस का, जिसमें हमारे हरमीत राजोल जी यहाँ मिक्स डबल खेल रहे थे और उसमें उन्होंने हार प्राप्त करी है थाईलैंड के मुकाबले। थाईलैंड ने स्ट्रेट सेट में उनको हराया है। साइकिलिंग के इवेंट की बात करें तो भारत में साइकिलिंग में थोड़ा अच्छा किया, लेकिन कोई भी फाइनल में नहीं मेडल जीत सका भारत के लिए। दोस्तों यहाँ पर अगले इवेंट की बात करते हैं जो कि टेबल टेनिस का था। श्रीजा अकुला जी वुमेन सिंगल्स में खेली राउंड ऑफ 32 और हार गई कोरिया से, नॉर्थ कोरिया से ही वो बाहर हो गई राउंड 32 में। चलिए इसके बाद बात करते हैं कुछ अगले इवेंट्स की जो साइकिलिंग के थे। नीरज भाई चाहे फिर वो हमारे त्रिशिया जी हों, तो उन्होंने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी लेकिन नहीं जीत सके। चलिए इसके बाद बात करते हैं कुछ अगले इवेंट्स की स्विमिंग की। तो स्विमिंग में हमारे भारत ने काफ़ी अच्छा किया। वैसे वुमेन्स टीम ने अच्छा किया है, मतलब कि वुमेन्स ने फोर इंटू मेंस ने फोर इंटू हंड्रेड एंड वुमेन्स ने फोर इंटू टू हंड्रेड मीटर में कुछ नेशनल रिकॉर्ड बनाए और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। इसके बाद बात करते, लेकिन मेडल जीतने में सक्षम नहीं रहे। फाइनल में ऑब्वियस था स्विमिंग में मेडल नहीं आ सकता था भारत के लिए। इसके बाद बात करते हैं टेबल टेनिस की, तो मनिका बत्रा जी फोर जीरो से इस मैच में जीत गई हैं और ये मैच मॉर्निंग मॉर्निंग में नौ बजकर पंद्रह मिनट पर हुआ था। इसके बाद यहाँ पर अगला इवेंट हुआ था टेबल टेनिस का, जिसमें हमारे मनुष शाह जी मेंस डबल्स में जीत चुके हैं मालदीव्स के खिलाफ। इसके बाद एक और इवेंट जो कि टेबल टेनिस का हुआ था, Achanta Sharath Kamal ji men's doubles round of 32 clear कर गए हैं, अब राउंड ऑफ 16 में कल खेलते हुए दिखाई देंगे। और अगला इवेंट की बात करते हैं ब्रिज। तो ब्रिज के इवेंट में फिलहाल भारत ग्रुप स्टेजेस में काफ़ी अच्छा कर रहा है, कुछ मैचेस हम जीत रहे हैं और उम्मीद करते हैं शायद हम फाइनल के लिए भी पहुंच जाएंगे। चलिए इसके बाद आगे की तरफ चलते हैं बॉक्सिंग के लिए। तो बॉक्सिंग में आप देख सकते हैं यहाँ पर जैस्मीन जी फिलहाल डायरेक्ट मैच जीत गई थी, सऊदी अरेबिया हार गया था और ये मैच 12 बजे खेला गया था 57-60 किलोग्राम कैटेगरी में। इसके बाद यहाँ पर साइकिलिंग के इवेंट्स हुए थे, तो डेविड बेकम यहाँ पर हार गए थे फिफ्थ एट प्लेस के लिए। इसके बाद त्रिशा जी त्रिशा जी भी हार गई थी। और इसके बाद एक और इवेंट होता है टेबल टेनिस का, जिसमें हमारी श्रीजा अकुला जी जीत चुकी हैं वियतनाम के खिलाफ राउंड ऑफ 32 में। ये मैच भी काफ़ी अच्छा रहा था। और इसके बाद आगे की तरफ बढ़ते हैं, फिलहाल एक और टेबल टेनिस का मैच यहाँ पर श्रुति श्रुतिता सिस्टर्स खेली थी वुमेन्स डबल्स में, जो कि जीत गई हैं कजाकिस्तान के खिलाफ। और अगला टेबल टेनिस का मैच जो man singles round of 32 था, जिसमें Achanta Samarth ji round of 32 जीत कर 16 के लिए क्वालिफाई कर गए हैं। और अगले गणेश गणेश करण जी जो कि सऊदी अरेबिया के खिलाफ राउंड ऑफ 32 में जीतने में सक्षम रहे मेन सिंगल्स में।
अगला इवेंट यहाँ पर हुआ था ब्रिज का, तो ब्रिज के इवेंट्स में भारत यहाँ पर कुछ जीता है कुछ हारा है, तो फाइनल रिजल्ट्स आएगा तभी बताएंगे। फिलहाल भी ग्रुप स्टेजेस में काफ़ी अच्छा भारत परफॉर्म कर रहा है। आगे बात करते हैं हॉकी का मैच हुआ जिसमें इंडिया जापान हमारी भारत जीत गई है चार दो के गोल से। कुछ खिलाड़ी चोटिल भी हुए लेकिन हमारी टीम ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। अगला इवेंट यहाँ पर हुआ था बॉक्सिंग का जिसमें हमारे दीपक भाई हार गए। अगले बॉक्सिंग में निशांत जी ने तो भाई नॉकआउट में ही मतलब डेढ़ मिनट के अंदर मैच खत्म कर दिया था एक अच्छा पंच मारकर। फिर अगला मेडल इवेंट हुआ स्विमिंग में, तो लेकिन हमारे स्विमिंग में मेडल नहीं मिला, भारत हार गया इस इवेंट में। अगला इवेंट मेंस के लिए हुआ था फोर इंटू फोर हंड्रेड, उसमें भी भारत हार गया। तो भारत की फिलहाल अभी स्विमिंग में कोई भी मेडल नहीं है और एक्सपेक्ट भी फिलहाल नहीं था, बट हाँ इंडिया अच्छा कर रही है, ऐसी बात नहीं है कि बुरा कर रही है, कुछ नेशनल रिकॉर्ड्स भी भारत ने बनाए हैं। इसके बाद स्क्वैश की बात करी जाए तो मेंस डबल सेमीफाइनल मैच में भारत ने कोरिया को हरा दिया, माफ़ कीजिए स्क्वैश नहीं टेनिस में। तो हमारे टेनिस में भारत ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिया। मैं एक बार आपको उनका पूरा रिजल्ट भी दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारे रामानाथम जी और माइनेनी जी खेल रही थी, तो इन्होंने सिक्स वन एंड सिक्स सेवन से सेकंड सेट हार गए थे, लेकिन लास्ट डिसाइडिंग सेट में टेन जीरो से वो जीत गए। तो काफ़ी ज़्यादा ये दिलचस्प मुकाबला था। आखिरी मैच जो कि टेनिस का ही खेला गया जिसमें भारत की टीम कजाकिस्तान से जीत चुकी है। इसमें खेल रहे थे रोहन बोपन्ना जी और उनकी पार्टनर रुतुजा भोसले जी, जो कजाकिस्तान के खिलाफ स्ट्रेट सेट में जीत गए थे। तो दोस्तों ये था आज का पूरा रिजल्ट।
दोस्तों अगर Medal Tally पर नज़र डालें तो भारत ने 28 सितंबर के मैचेस के बाद फिलहाल अभी पांचवें नंबर पर पोजीशन होल्ड करके रखी है, 6 गोल्ड, 8 सिल्वर और 11 ब्रॉन्ज मेडल, 25 टोटल मेडल के साथ।
सो गाइज ये था आज का पूरा रिजल्ट और कल के स्केड्यूल की वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल चुका हूं या फिर ऊपर आई बटन पर आपको शो हो जाएगी। तो कल भारत के लिए सुबह साढ़े चार बजे से गोल्फ के मैचेस शुरू हो जाएंगे और साढ़े छः बजे से आपको SHOOTING के मैचेस देखने को मिल जाएंगे और साथ ही साथ ट्वेंटी किलोमीटर रेस वॉक साढ़े चार बजे शुरू हो जाएगी। तो हमारी स्ट्रीम कल सुबह ठीक छः सवा छः बजे तक शुरू कर देंगे, तो आप हमारे साथ जुड़कर एंजॉय कर सकते हैं पूरे इवेंट्स को। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।